आज हम यही मानते हैं कि विज्ञान ने बहुत उन्नती कर ली है इनसान के चांद पर पहुचने से लेकर हमारे सौर मंडल तक बलगी उससे भी आगे जैसे इतिहास में नहीं की गई लेकिन अभी भी कुछ ऐसे सवाल है जो अपने जवाबों की तलाश कर रहे है लेकिन इसका जवाब किसी के पास नहीं है विज्ञान ने हमें ये तो बताया कि ब्रहमाण की उत्पती बिग बैंक से हुई है लेकिन ये नहीं बताया कि बिग बैंक कैसे हुआ आज हम आपको कुछ ऐसा बताएंगे जिसे सुनकर आप भी कहेंगे कि बिग बैंक थियोरी सिर्फ और सिर्फ एक कल्पना है आप देख रहे हैं मिस्टीरियस हिंदू अगर आभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करिएगा क्योंकि हम अपनी हर वीडियो में कई रहस्यों से पर्दा उठाते हैं पिछली वीडियो में हमने बिग बैंक थियोरी और हिंदू धर्म से जुड़े वेदों का सच उजागर किया था कि कैसे शिवजी और अन्य देवी देरताओं ने ब्रह्मान के सच को उजागर किया है आज हम गैराई तक जाकर इन सबी रहन्स्यों से पर्दा उठाएंगे जिसे सुनकर आप भी कहींगे कि बिग बैंक थियोरी सिर्फ एक कहानी है हम अपने सनातन धर्में बताई ब्रह्मान की बातों को सिर्फ और सिर्फ काल्पनिक मानते हैं जबकि विज्ञान में बताई गई बिग बैंक थियोरी को सच मान लेते हैं कहते हैं ना सच दीरे-दीरे उजागर होता है। कई वज्यानिक अब हिंदु धर्म से चुड़े वेदो को ही सच मानना शुरू कर रही है। हिंदु वेदो में लिखे हुए बारिक से बारिक श्लोकों को समझने का प्रियास कर रही है। हमारे वेदों में स्रिष्टी रचना की थियोरी बताई गई है, जो अब वैज्ञानिकों के लिए एक नई खोच जैसी है, जिसे बेग बैंक थियोरी को साफ साफ नकारा जा सकता है। वेदों के अनुसार महा विष्णू की नाभी से ही ब्रहमान की शुरुवात हुई, महा विष्णू, महा शिव जो समय और काल चक्र से भी बाहर हैं, उनकी नाभी से एक कमल निकला, जो ब्रहमा बने। विज्ञान की नजर से देखा चाए तो ब्रह्मा ही हमारा ब्रह्माण है और महाविष्णू समूचा अंत्रिक्ष। ब्रह्मा की उत्पत्ति से हमारे ब्रह्माण की भी उत्पत्ति हुई लेकिन हमारे वेदों में ये भी कहा गया है कि ब्रह्मा की शिरुवात और अंत दोनों होना तहर यानि कि जस तरह ब्रह्माण बना है उसी तरह उसका अंत भी होगा और फिर एक नई शिरुवात होगी फि ऐसे में सवाल उड़ता है कि हमारे ब्रह्मान की शुरुवात आखिर कब हुई और इसका अंत कब होगा हमारे वेदों में जिक्र मिलता है कि ब्रह्मा का एक जीवनकाल सालों का होता है उसके बाद उनका अंत होना तेह है और फिर एक नए ब्रह्मा का चन्म होता है ऐसे में भ्रह्मा के जन्म को बिग बैंग माना जाता है और उनके अंत को बिग क्रंच जो आने वाले हजार सालों में पृत्वी के अंत के रूप में आपके पुष्टों को देखने को मिलेगा अब सवाल ये है कि आखिर ये अंत कब होगा चलिए इससे हमारे वेदों में बताए गए तत्थियों से जोड़ते हैं माननीजिए कि आज बिग बैंग हुआ है यानि कि ब्रह्मा का जन्म हुआ है ब्रह्मा सौ साल तक जीते हैं लेकिन उनका एक साल 360 दिनों का होता है और हर दिन में रात और दिन होता है जिसे कल्प कहा जाता है उनके हर कल्प में 14 मनुअवतार होते हैं और इस समय हम सातवे मनुअवतार में हैं वही एक मनुअवतार में 71 महा युग होते हैं और एक महा युग में 4 युग होते हैं और इस समय हम कल युग में जी रही हैं अगर इस तरह से देखा चाए तो ब्रहमा का एक दिन हमारे लिए चार बिलियन के बराबर होता है यानि कि बिक्रंज और कल्यों के समाप्ती में अभी सैकडो साल बचे है कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो आपके बच्चों के बच्चों के बच्चों के बच्चों के बच्चे इन सब चीजों को देख पाएंगे शायद हम तब तक जिन्दा ना रहे लेकिन हमारा मकसद सिर्फ एक है सनातन धर्म, वेद और साथी जिने मौडन विज्ञानिक माइथलोजी कहते हैं हम उन सभी रहस्यों से परदा उठाकर ये बताएंगे कि सनातन धर्म, कि रिश्यमुनी, देविदेता सब कुछ सच था जो कल्पना या जो माया जाल वह सोच रहे हैं वो बलकि अभी की बहुत एक दुनिया है जिसे बदला नहीं जा सकता लेकिन हम अपने इतिहास से बहुत कुछ सीख कर अपने भविश्य में तब दीलिया ना सकते हैं आने वाली कुछ खास वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आखिर कैसे हमारे रिश्यमुनी इतने ग्यान वर्दक थे आखिर उनके पास कौन कौन से अस्त्र शस्त्र मौजूद थे प्रमान वम से लेकर साथ ही साथ कुछ ऐसे दिव्य अस्त्र और कुछ ऐसी समानताई जो दूसरे धर्मों में भी देखने को मिलती है इसके लिए अभी आपको क्या करना है सिर्फ और सिर्फ मिस्टीरियस हिंदू को अभी सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें ताकि हम जल्द ही जल्द आपके लिए बहुत सारी वीडियोस लाते रहें देखते रहिए मिस्टीरियस हिंदू और हमारे चैनल को सब्सक्राइब आवश्य की चीकार धानेबाद झाल को जाएब आवश्य की चैनल को सब्सक्राइब करें